अगर अभी तक आपने rachnas kitchen को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
आज जो हम बनाने जा रहे हैं ये kashmiri डिश है। इसको हम red paneer बोल सकते हैं, lal paneer. वैसे कश्मीर में इसको वज़ सामन बोलते हैं। वज़ means red and chaman means paneer. तो चलिए इसको पहले हमने आ, काट लेते हैं paneer को। तो मैंने लगभग ढाई सौ ग्राम paneer लिया है। तो इसमें थोड़ा सा हम पीस बड़े ही रखते हैं, बट ज़्यादा थिक नहीं रखेंगे हम। तो हम इसको पहले हम बीच में से काट लेते हैं और हम इसके चार बड़े हिस्से कर लेते हैं। तो इतने बड़े पीस काफ़ी रहेंगे। वैसे कश्मीर में इससे भी ज़्यादा बड़े पीस रखे जाते हैं, बट हम अब इतने ही बना लेते हैं। तो सबसे पहले हमने paneer को जो है फ्राई करना है, डीप फ्राई करना है। तो कढ़ाई में मैंने तीन टेबलस्पून ऑयल ले लिया है। हम गैस ऑन कर देते हैं। हमारा तेल गर्म हो गया है, तो हम एक एक करके इसमें paneer डालते हैं। जैसे ही थोड़ा सा नीचे से लाल होने लगे हम इनको पलट लेते हैं। हमारा paneer जो है वो दोनों तरफ से फ्राई हो गया है। बस हमने इतना ही फ्राई करना है। हम इसको निकाल लेते हैं।
kashmiri सब्जियों में ऑयल जो है वो ज़्यादा इस्तेमाल होता है बाकी सब्जियों के कंपैरेटिवली, तो मैंने इसमें दो टेबलस्पून ऑयल लिया है। नॉर्मली जब हम सब्ज़ी बनाते हैं तो हम ज़्यादा से ज़्यादा एक टेबलस्पून लेते हैं, तो मैंने इसमें दो टेबलस्पून लिया है। तो सबसे पहले हम इसमें थोड़ी सी हींग डाल देते हैं, दो तीन लौंग। अब हम मसाले डालेंगे, बट मसाले डालने से पहले मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, वो इसलिए ताकि ये मसाले जले ना। तो सबसे पहले मैं इसमें दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालूंगी, लगभग डेढ़ चम्मच। इसमें कलर बहुत अच्छा आता है। मैंने अभी गैस बंद कर लिया है। और उसके बाद दो टेबलस्पून सौंफ, क्योंकि इस सब्ज़ी में हम किसी भी टमाटर, प्याज, लहसुन का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो जो भी थिकनेस आएगी इस सब्ज़ी में वो इस सौंफ के पाउडर के साथ आएगी। बहुत ज़्यादा सौंफ का पाउडर हम डाल रहे हैं, मगर ये बहुत अच्छा होता है, डाइजेशन के लिए भी अच्छा होता है। तो इसमें अगर हम ज़्यादा डाल रहे हैं तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है। इसको अब हम गैस ऑन कर देते हैं और मीडियम रख के इसमें अब हम एक चम्मच नमक भी डालते हैं, उतना नमक जितना आप लोग खाते हैं। हम इसको हम थोड़ी देर तक पका लेते हैं। देखिए मसाले ने से तेल जो है उसने रिलीज़ कर दिया है। हमने गैस जो है वो बिल्कुल लो फ्लेम पे रखा हुआ है। तो अब हमने इसमें लगभग डेढ़ कप पानी डालेंगे हम। अच्छे से हिला दीजिए और इसको थोड़ा सा गैस अब हम फुल पे कर देते हैं। आधा चम्मच गरम मसाला। अब हम इसको एक उबाल तक उबलने देते हैं। हमारे पानी में उबाल आ गया है। अब जो हमने paneer फ्राई किया था वो हम इसमें डाल देते हैं।
अब हम इसको पाँच से दस मिनट तक ढक के पकाते हैं। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, हम इसका लिड उठा के देखते हैं। paneer को पाँच से सात तक ग्रेवी में उबालने का कारण ये है कि जब हम इसको खा खाते हैं या देखते हैं तो ये जो पूरा ग्रेवी का जो टेस्ट है वो paneer के बिल्कुल अंदर तक चला जाता है। तो इसको पाँच से सात मिनट उबालने देना ताकि इस, इसी से इसका जो टेस्ट है वो इंक्रीज़ होगा। इसकी ग्रेवी हम थोड़ी सी और रिड्यूस कर लेते हैं। हमारा paneer जो है वो बनके रेडी हो गया है। अब ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ, इसका ग्रेवी बिल्कुल पानी जैसा नहीं है, ये थिक ग्रेवी है। ये सौंफ पाउडर की वजह से होता है, क्योंकि हम लोग इसमें टमाटर प्याज नहीं इस्तेमाल करते हैं, तो ग्रेवी थिक करने के लिए सौंफ का इस्तेमाल होता है। अब हम इसको सर्व कर सकते हैं।